हाँ मेरा भाई आलू है, टमाटर है, प्याज है, मिर्च है, भिंडी, नींबू, हरी मिर्च, गोभी है। जी मेरा भाई
भाई आलू कैसे दिए?
थैली में डाल के <laughs>
अरे मतलब क्या रेट है?
अस्सी रुपए किलो।
अच्छा एक किलो निकाल दो।
और प्याज नब्बे रुपए एकदम।
और प्याज? चलो एक किलो ये भी दे दो।
ठीक है मेरा भाई। और टमाटर ढाई सौ है, दो सौ रुपये लगाऊंगा।
और टमाटर? बहन चलो दे दो एक किलो।
ओ भाई गाली क्यों दे रहे हो आप?
अरे चू भाई आपको नहीं दे रहा था, वो असल में महंगा था ना इसलिए।
अबे फिर गाली बक रहा है, चल निकल, नहीं देनी तेरे को सब्जी। जाहिल आदमी, बदतमीज, गालियां बक रहा है। हम सब्जी बेच रहे हैं, गालियां बक रहा है।
अरे माँ बोला तो है आपको नहीं दे रहा था भाई, रेट की वजह से दे रहा था यार, क्या हो गया?
गाली क्यों बक रहा है?
क्या हुआ भाई, क्या हुआ हुआ क्या?
अबे तुम जाके अपना काम करो ना, दूसरे के मामले में क्यों घुस रहे हो?
आपको भी देती गाली क्यों बक रहा है?
भाई क्या हो गया?
भाई क्यों मार रहे हो यार इसको?
जाहिल आदमी है, माँ बहन की गालियां बक रहा है यार। हम यहाँ सब्जी बेच रहे हैं यार,
यार आप आप समझो पागल ही है। नहीं नहीं समझ लो बीमार है, इसके मुंह से गालियां निकल जाती हैं।
बीमार है तो घर में बैठाओ ना।
भाई मैं माजरत करता हूँ उसकी तरफ से। चल यार तू उधर चल यार मेरे साथ।
अबे हमको क्या, हम हराम खा रहे हैं क्या यार?
आप आप आप, आप सब्जी बेचो, आप सब्जी बेचो यार। चलो।
आलू है, टिंडे है, बैगन है।
ओ भाई तू अपनी ये गाली देने वाली आदत कब छोड़ेगा? कब तक तू पिटता रहेगा और मैं तुझे बचाता रहूंगा? तुझे शर्म नहीं आती? थोड़ा कंट्रोल कर यार।
अबे बहन तुम्हें पता तो है यार, मैं बंदे को गाली नहीं देता, सिचुएशन में निकल जाती है, ये चीज़ मेरे इख्तियार में नहीं है।
तो इख्तियार में लाओ यार, कुछ करो। देख इसकी वजह से ना तेरी घर में इज्जत है ना बाहर, हर वक्त जलील होता रहता है। अब देख मैंने तेरी जॉब करवाई थी, वहां भी तूने सीन कर दिया।
सर आपका ऑर्डर।
यार तुम दो घंटे बाद लेके आ रहे हो, अब तो पेट के चूहों को भी भूख लग गई है।
सर ट्रैफिक इतना था बहन, आते आते गाड़ी फट गई।
मुझे तो ये समझ नहीं आता नादिया तेरे साथ चार साल से कैसे है, इतनी गालियां खा के भी टिकी हुई है।
यार तुझे पता तो है प्यार अंधा गूंगा बहरा सब होता है।
हाँ होता होगा, लेकिन प्यार बगैरत भी होता है, ये पहली बार सुना है मैंने।
चल छोड़ना यार, दफ़ा कर इन सब बातों को। भाई यार मुझे सब्ज़ी ला के दे दे, मैं खुद जाऊंगा तो फिर मार पड़ जाएगी। प्लीज़ यार भाई, यार भाई मेरा भाई।
चलना जा रहा हूँ ना,
अरे यार thank you बहन। जा।
ये पूछ लीजिएगा इससे।
बेटा अम्मी पूछ रही हैं लीमू क्यों नहीं लाए,
भूल गया अब्बू।
और धनिया और पुदीना की एक एक गड्डी लिखी थी, तुम दोनों गड्डियां पुदीना की ले आए।
तो अब्बू
अच्छा चलो ठीक है, बकाया पैसे वापस करो भाई।
ये ले।
पांच रुपए, सिर्फ पांच रुपए बचे।
यार अब्बू हालात आपके सामने हैं, इतनी महंगाई हो गई है भैंस।
दे दी दे दी भाई, इसने फिर दे दी। भाई मुझे नहीं बोलना आइंदा तुम किसी भी बात का। हाँ नहीं तो हाँ।
हाँ भाई कहाँ चलना है?
किसी पब्लिक प्लेस पे बैठ सकते हैं? बड़े छोटे का तो कोई लिहाज नहीं है, सबके सामने गाली दे के जलील करवा देते हो।
यार बहन तुम्हें पता तो है मैं गाली नहीं देता हूँ, बस वो निकल जाती है।
हाँ हाँ मुझे पता है, तभी तुम्हारे साथ हूँ। अभी तक कोई और होती ना कब कलात मार के जा चुकी होती।
सिर्फ इसी वजह से तो मैं तुमसे इतना प्यार करता हूँ क्योंकि तुम मुझे समझती हो।
मैं समझती हूँ, मेरे घर वाले नहीं समझेंगे। अच्छे खासे हो, अच्छी फैमिली से भी हो, अच्छी जॉब भी मिल जाएगी। बस ये गाली गलोच अपना ख़त्म करो, वरना मेरा कहीं और रिश्ता हो जाएगा।
यार पता तो है तुम्हें सब कुछ, बचपन से इतने डॉक्टर्स, मेडिसिन, इलाज सब कुछ करवाया है और अब तो मैं पहले से काफ़ी बेहतर हूँ। पहले तो बहुत ज़्यादा देता था, अब तो बस कभी कभी निकल जाती है। तुम प्लीज़ जल्दी अपने घर वालों से बात करो ना।
ठीक है, अभी तुम एक घंटा मेरे साथ बैठो बिना गाली दिए, मैं आज रात ही अपने घर वालों से बात करूँगी।
लो भाई सिर्फ एक घंटा। अरे सॉरी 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 सॉरी, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ।
यार तुम खुद सोचो, कोई भी माँ बाप अपनी बेटी की ऐसे इंसान से शादी क्यों कराएंगे जो अपने सास ससुर के सामने गालियाँ दे, अपनी साली सालों को भी, अपनी बीवी के सामने भी।
अच्छा सॉरी ना यार, अब तुम ही बताओ मैं क्या करूँ ऐसा कि सब कुछ सही हो जाए। जो तुम बोलोगी वही मैं करूँगा।
इलाज करवाओ अपना बस, मुझे नहीं पता, मैं जितना कर सकती थी मैंने कर लिया। छः महीने का टाइम है तुम्हारे पास, अगर ठीक हो जाओ तो सही, वरना मैं शादी का कार्ड भिजवा दूंगी।
छः महीने बहुत ज़्यादा होते हैं यार।
ये देखो फिर गाली।
इस बात पे बनती थी और अभी इलाज शुरू नहीं हुआ है।
छः महीने का टाइम मेरे पास है, तुम एक हफ्ता लो या छः महीने लो, तुम्हारे ऊपर। मैं मज़ीद तुम्हें और सपोर्ट नहीं कर सकती। मेरी भी मजबूरी समझो, मेरे माँ बाप की भी कोई इज्जत है।
यार ये तो बड़ा बैड सीन है, क्या करेगा अब तू?
क्या करूं यार, कुछ समझ नहीं आ रहा। हर तरह का हकीम, डॉक्टर, दम दुरूद, गोली चूरन सब खा के देख लिया, नहीं जाती ये गाली। वो जाती है तो जाए।
ओ भाई ये अगर चली गई ना फिर कोई नहीं मिलने वाली तुझे, कुंवारा ही मर जाएगा तू। सोच भाई, कोई तो तरीका होगा, कोई एफर्ट कर। आइडिया, आज से तुझे जो भी बोलना है ना मोबाइल में लिख के दिखा।
क्या?
भाई बोल देंगे बाद में, यार डॉक्टर ने मना किया, गला वाला खराब है, और वैसे भी एक दफा शादी हो गई ना बाद में कौन क्या कर पाएगा। चल मेरे साथ प्रैक्टिस कर, मैं तुझसे कुछ पूछता हूँ, तू मुझे लिख के जवाब देना।
सेट है, पूछ पूछ।
जानी क्या हाल है और जॉब वॉब कैसी चल रही है? लिख के जवाब दे, लिख के।
सॉरी यार, टेक्स्ट हो या कुछ भी हो, गाली निकल जाती है, गाली को आना ही आना है यार। वैसे एक जगह है, मैंने पढ़ा था उसके बारे में, बड़े बड़े चरसी गुस्से वाले लोग वहाँ जाकर ठीक हो गए। थोड़ी ख़तरनाक सी है, खैर शायद आखिरी हल यही है। वो आपको एडमिट कर लेते हैं और जब तक आप ठीक ना हो जाओ ना, छोड़ते ही नहीं है। जहाँ इतना किया है वहाँ यहाँ भी चले जाते हैं भाई।
अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे बेटा, ठीक हो तुम?
वालेकुम सलाम अब्बू। जी जी अब्बू, मैं ठीक ठाक, आप सुनाएं, आप कैसे हैं? अम्मी ठीक हैं?
ओए इलाज हो गया तेरा?
हाँ जानी हो गया।
मतलब गाली वाली का सीन खत्म?
अरे जानी सब ख़त्म हो गया है, गाली वाली का कोई सीन ही नहीं है अब। चलें?
चलो चलो चलो।
यार लगता है गाड़ी की बैटरी लो हो गई है। हमाद तू उतर के धक्का लगाना यार। अंकल देखें, चेक तो करना पड़ेगा ना कि इसका इलाज सही हुआ है कि नहीं हुआ, और इस चेक करने में अगर मेरे मुंह से कोई गाली वाली निकल जाए तो प्लीज़ बुरा नहीं मानिएगा अंकल।
अबे मेरी सारी जिंदगी इसके मुंह से गालियां सुनते सुनते निकल गई, सह लेंगे थोड़ा, लेकिन बेटा अच्छे से चेक करना, क्योंकि मैं इसकी अम्मी के पास उस वक्त तक नहीं ले जा सकता जब तक ओके की रिपोर्ट ना हो। चलो चलो चलो, बहुत गालियां देता है बता भाई, पता नहीं अब। हो गई हो गई हो गई हो गई, आ जाओ हमाद, आ जाओ
हो गई है बहन अंधा, ये बाइक वाले होते ही हैं।
हाँ यार गलत है वैसे, साइड इस तरीके से नहीं मारनी चाहिए, लेकिन खैर कराची में ट्रैफिक भी तो इतना है।
ये देख यार कितने खड्डे हो गए हैं, तीन महीनों में हुए सारे खड्डे। कोई इदारा सही काम नहीं करता हमारा, सबके सब हराम खोर है। क्या कहता है तू?
हाँ यार सही कह रहा है तू, लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इनको वोट दे सकते हैं। यार अल्लाह मालिक है, इंशाअल्लाह बेहतरी होगी।
यार जानी बहुत खुशी हुई मुझे, तूने गाली देना छोड़ दी। चल इंशाल्लाह कल मिलते हैं।
बेटा, I am proud of you. चलो अम्मी से मिलते हैं, आज तुम दोनों खुल के बातें करना, कई साल हो गए तुमने बातें नहीं की हैं। चलो चलो।
आधा घंटा हो गया, तुमने अभी तक एक भी गाली नहीं दी।
बेबी मैं कह तो रहा था मेरा इलाज हो गया है, सिर्फ तुम्हारी वजह से वहाँ मैंने तीन महीने गुजारे हैं। अब तुम बताओ कब भेजूँ अपने घर वालों को?
अरे कब भेजूं, कोई मसला नहीं है। I am so proud of you. मैं आज ही अपने घर वालों से बात करती हूँ। ड्रेसेस अच्छे मिल गए ना?
हाँ बहुत अच्छे।
मैं सोच रही थी कि मेहंदी का थीम ना येलो और वाइट रखते हैं। और बताएं हनीमून पर कहाँ चलें, दुबई या मलेशिया?
हनीमून, शादी की तैयारियां, तीस सौ वाट टाइट है दादा।
देखो ये लोग मुझे छेड़ रहे हैं, कुछ करो।
भाई आपको शर्म नहीं आती, बगैरती वाली हरकत कर रहे हैं, आपके घर में माँ बहन नहीं है?
माँ बहन तो है लेकिन ये नहीं है। <laughs>
चलो यार हम चलते हैं यहाँ से।
ये किस क्या फट्टू से शादी हो गई है इसकी, क्या मर्दों की कमी हो गई है क्या?
वो गालियां दे रहे हैं तुम्हें, तुम भी सुनाओ उनको। अब माँ बहन करने का टाइम है तो तुम चुप बैठे हो।
यार मेरा बहुत मुश्किल से इलाज हुआ है, मैं गाली नहीं दे सकता, समझो बात को।
देखो कुछ मौके ऐसे होते हैं जहाँ आपको गालियां देनी पड़ती है और ये वही मौका है। तुम्हारी बीवी को छेड़ रहे हैं, तुम्हें गालियां दे रहे हैं। यार I want to feel safe with you.
यार चलो यहाँ से।
अबे जहाँ भी चले जाओ हम तो पीछे पीछे आएंगे। <laughs>
कुत्ते कमीने मनहूस, दफा हो यहाँ से ना हो तो। अरे वो लोग आ रहे हैं, देखो कुछ करो, कुछ बोलो।
टन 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 तेरी बहन नू।
सही बैंड बजाई है तुमने इन लोगों की। देखो कुछ मौके ऐसे होते हैं जहाँ पत्थर का जवाब ईंट से देना पड़ता है।
अरे इनकी ऐसी की तैसी, मेरे होने वाली बीवी को छेड़ रहे थे इनकी माँ की।
अरे बस बस, लड़ाई खत्म हो गई, रिलैक्स हो जाओ।
अरे बेबी तुम रिलैक्स हो जाओ, बिल्कुल टेंशन नहीं लो। अबे ओ बंद कर इसको, दिमाग की दही करके रखी हुई है, पर्दे फाड़ दिए मैंने। बंद कर इसको। कुत्ते की नस्ल हो तो वहां पे आके इतना मारूंगा ना सीधा हो जाएगा तू। वहां पे आके इतना मारूंगा ना। हाय गाइस, उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। और वीडियो अगर पसंद आई है तो साथ साथ ये मैसेज भी लेते जाइए कि आजकल गालियों का ना बहुत ज़्यादा ट्रेंड और आम फैशन सी चीज़ बन गई है, बहुत ज़्यादा नॉर्मलाइज कर दिया गया है।
छोटे छोटे बच्चे बड़ों का लिहाज नहीं करते, गालियाँ दे रहे होते हैं, ये चीज़ बिल्कुल सही नहीं है।
और ज़ाहिर सी बात है हम लोग फैमिली के साथ बाहर जाते हैं तो हम भी अजीब से हो जाते हैं कि यार ये क्या हो रहा है, लेकिन बच्चे सीखते कहाँ से, बड़ों से ही। तो हम सबको गालियाँ जो है ना अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि एक तरफ गुनाह भी है लेकिन दूसरी तरफ बैड मैनर्स भी है।
और वीडियो पसंद आई है तो चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब सब कुछ कर दें, क्योंकि the idiotz काफ़ी लंबे ब्रेक के बाद वापस आए हैं और अब रुकने वाला सीन नहीं है भाई, बहुत वीडियोस आने वाली हैं।
हल्का नहीं आना।
बेल आइकन दबा देना।
हाँ।
चलो शाबा कटो।
Say unga bunga bunga G. Say unga bunga binga bunga. Say.